आज अध्ययन कर रहे हैं कक्षा आठ की सामाजिक विज्ञान की पाठ्यपुस्तक संसाधन और विकास से अध्याय तीन, खनिज और शक्ति संसाधन के अंतर्गत भाग चौदह में, यानी कि पार्ट फोर्टीन में चर्चा करेंगे बायोगैस की। तो कॉपी पेंसिल लेकर हो जाइए तैयार। बच्चों, सबसे पहले ये जानेंगे बायोगैस। जैसा कि इसका नाम है बायो, यानी कि जीव। जीव से उसके जो व्रत हैं, उसके वेस्टेज जो निकल रहे हैं, उन वेस्टेज का उपयोग करके एक गैस तैयार की जाती है और उस गैस का उपयोग हम ऊर्जा बनाने में काम में लेते हैं। तो जानते हैं क्या है इसकी परिभाषा, नोट कर लीजिए। बायो, बायो यानी कि क्या है, जीव है, यानी कि जीव से, जीव क्या है, मानव स्वयं जीव है, पेड़ पौधे हैं जीव और जीव जंतु जीव हैं। अब उनका जो वेस्ट प्रोडक्ट निकलता है, जैसे गोबर है, मलमूत्र है, इसी तरीके से जो पेड़ पौधे हैं वो मर जाते हैं, उनके अपशिष्ट तैयार होते हैं, उन सबको क्या किया जाता है बच्चों, एक बड़े कंटेनर में लाकर डाल दिया जाता है और कंटेनर में वह कुछ समय बाद उसमें क्या है, गैस बनने लगती है। कौन सी गैस? मीथेन गैस बनती है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनती है। और ये मीथेन गैस है, ये कैसी है, ज्वलनशील गैस होती है और इसका उपयोग उसके बाद विद्युत बनाने में, ऊर्जा प्रदान करने में किया जाता है। नोट कर लीजिए। तो जीव यानी कि जैविक अवशिष्ट जैसे मृत पौधे, भाई जो प्लांट्स हैं वो खत्म हो गए तो उसको क्या किया हमने, लाकर उसके कंटेनर में उसको डाल दिया। और जंतुओं के अवशेष, पशुओं का गोबर, रसोई के अपशिष्ट को गैसीय ईंधन में बदला जा सकता है। इसे ही बच्चों क्या कहा जाता है, बायो गैस कहा जाता है। यानी कि जैविक चीजों से जो गैस बन रही है बायो गैस, याद रखिएगा। जैविक अवशिष्ट बैक्टीरिया द्वारा बायोगैस संयंत्र में अपघटित होते हैं। यानी कि जो संयंत्र है, कंटेनर होता है पूरा का पूरा, उसके अंदर क्या होते हैं, बैक्टीरिया पनप जाते हैं और वो बैक्टीरिया उस चीज़ों को क्या करते हैं, डिकम्पोज करने लगते हैं, ख़त्म करने लगते हैं। और वो किसमें परिवर्तित, जैसे जैसे वो गलेगी, गलने के बाद उसमें गैस में परिवर्तित हो जाती है। गैस कौन सी है याद रखिए, क्या मीथेन 60%, कार्बन डाइऑक्साइड 40%, अन्य गैसें भी हैं, हाइड्रोजन वगैरह गैसें भी, सल्फर भी, वो भी निकलते हैं, पर ये गैसें मुख्य हैं मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड। याद रखेंगे 60% मीथेन है और 40% कार्बन डाइऑक्साइड है, जो गैसें इसमें अपघटन के उपरांत तैयार होती हैं। आगे देखते हैं बायोगैस का उपयोग कैसे किया जाता है, किस प्रक्रिया में मतलब बायोगैस तैयार हो गई और उसका उपयोग भोजन पकाने के लिए ऊर्जा के रूप में इस्तेमाल में ले सकते हैं, उससे विद्युत भी आप बना सकते हैं, बल्ब जलाने के लिए काम में ले, घर में रोशनी के लिए काम में ले सकते हैं। तो आप ये देखिए पानी गर्म करने के लिए काम में ले सकते हैं। तो कई सारे उपयोग हैं। और ख़ास बात यह है किसान भाइयों के लिए कि जो गोबर होता है, फसलों का अपशिष्ट भाग होता है, वह सब उसको डिकम्पोज यानी कि एक स्वच्छता भी बनी रहती है। और डिकम्पोज होने के बाद इसका जो गलने के बाद गैस, तो हमारे गैस का इस्तेमाल हमने क्या किया, ऊर्जा बनाने में कर लिया, और जो उसके बाद उसका जो स्लरी होता है, कचरा वगैरह होता है, उससे क्या बन जाती है बच्चों, उससे खाद बन जाती है। और खाद किस में इस्तेमाल में लेंगे, खेतों में डालेंगे, और खेत में फिर क्या लहलाते खेत, और खेतों से चारा, और ये सारी चीज़ें क्या है इस्तेमाल फिर वापस पशुओं को भक्षण कर रहे हैं, और पशुओं से फिर क्या है गोबर, और गोबर से उनका मलमूत्र, और वापस से बायोगैस प्लांट। तो एक पूरा चक्र तैयार हो जाता है। जिस तरीके से ये बायोगैस ऐसी ऊर्जा है जिसका हम निरंतर उपयोग कर सकते हैं। किसके अंतर्गत पढ़ रहे हैं, गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोतों में बायोगैस का अध्ययन कर रहे हैं। लिख लीजिए, बायोगैस खाना पकाने, विद्युत उत्पादन का सर्वोत्तम ईंधन है और इससे प्रतिवर्ष बड़ी मात्रा में जैव खाद, मैंने क्या बताया, खाद का भी उपयोग किया जाता है। ये बहुत खास बात है, जहां हम रासायनिक खादों का इस्तेमाल कर रहे हैं आजकल ज़्यादा से ज़्यादा हम किसको मशवरा दे रहे हैं लोगों को कि ज़्यादा से ज़्यादा जैविक खाद का इस्तेमाल करें, और वो कहाँ से मिलेगी, बायोगैस से मिलेगी, का उत्पादन होता है। राष्ट्रीय बायोगैस खाद प्रबंध कार्यक्रम की घोषणा 27 नवंबर 2009 को की गई थी। एक अतिरिक्त जानकारी है, इसको भी नोट कर लिए, कब से राष्ट्रीय स्तर पर इस पर काम शुरू हो गया था 2009 से। ये एक प्रक्रिया आप देखिए, यहाँ पर आप ये देखिए स्टेबल है, यानी कि जहाँ घोड़े रहते हैं, ठीक है, यहाँ से या फिर जो जीव जंतु यहाँ पर गाय है, भैंस है, कैटल्स है, बकरियाँ, ये सब रहते हैं। अब आप ये मानिए वहाँ से जो कचरा आया वो इस बीच वाले संयंत्र में इसमें चला गया, यहाँ से फिर ये हुआ, इसमें पानी वगैरह मिक्स किया, पानी मिक्स मिक्स करने के बाद कुछ के बाद अपघटित होता है बैक्टीरिया वगैरह, और उसके बाद ये तैयार हो गया, क्या है, खाद वगैरह में तैयार हो गया, इस्तेमाल में ले सकते हैं। इसी तरीके से आगे एक फर्मेंट होता है, यहाँ से बायोगैस बनी, ये देखिए ऊर्जा तैयार हो रही है, पावर स्टेशन में जा रही है, गर्म करने के काम आ रहा है। पर क्या है, एक चीज़ इसमें होता है, ग्रीन हाउस इफेक्ट को बढ़ा देती है, क्योंकि कार्बन की मात्रा इसमें मौजूद है और वह क्या करती है, भूमंडलीय उष्मन में उसका बहुत बड़ा योगदान होता है। ये थोड़ा सा इसकी कमी रहती है, बाकी तो इसके लाभ ही लाभ देखने को आप मिलते हैं। ये देखिए किस तरीके से एग्रीकल्चर खेती में इस्तेमाल में लिया जा रहा है, विभिन्न प्रकार के रसायन जो कि कैसे जैविक खाद तैयार की जा रही है, ये भी खास बात है, जैविक खाद तैयार कर ली जा रही है। और ये सारी चीज़ें बिजली बनाने में इसका इस्तेमाल है, जो अभी हमने पढ़ा, विद्युत, विद्युत में इसका इस्तेमाल हो रहा है। तो ये सारी चीज़ें हैं जहां इनका इस्तेमाल किया जा रहा है। आगे देखते हैं बायोगैस बनाने की प्रक्रिया कैसे है, किस तरीके से ये बनती है। अभी हमने उपयोग जाने, पर बनती कैसे, बड़ी आसान तरीका है। देखिए कैसे है। सबसे पहले मैं जो प्रक्रिया स्टार्टिंग में आपको बता रहा था कि गाय वगैरह है, जो भी पशु हैं, उन पशुओं का मलमूत्र क्या किया जाता है, एक जहाँ से इस प्रक्रिया से ये मलमूत्र वगैरह है यहाँ गया। ये क्या है, बायो गैस प्लांट है। इस बायोगैस कंपोजर के अंदर जाके बायोडाइजेस्टर में चला जाता है और वहाँ फिर क्या है, हल्का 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 पानी उसमें दिया जाता है और वो फिर डिकम्पोज होना शुरू होता है और गलने के उपरांत क्या है, उसमें से धीरे धीरे क्या है, गैस बनती है और गैस फिर देखिए आगे बायो गैस के रूप में काम में ली जा रही है। ये आप देखिए भट्टियां है, लालटेन है, रोशनी करने के काम में आती है। और वहीं से फिर क्या है, अभी बताया क्या तैयार हो जाता है, खाद भी तैयार हो जाता है। और खाद क्या है, बायो फर्टिलाइजर फसलों में डाला जाता है और फसलों को फिर क्या है, चारे के रूप में जो पशु हैं वह इनका क्या कर रहे हैं, भक्षण कर रहे हैं। तो ये एक पूरी बहुत आसान प्रक्रिया है, बशर्ते अधिकतर किसान भाई इसको अपनाएं और अपना भी रहे हैं। ये बहुत प्रकृति के अनुकूल है, ऐसी गैस है और एक साफ स्वच्छता भी बनी रहती है और बहुत सस्ती भी है। अभी देखिए ये जो चित्र है ये आपकी पुस्तक में दिखाया गया है। करदम यानी कि जो गोबर वगैरह इसमें डाला जाता है, ये गैस टैंकर है, यहाँ से फिर खाद भी तैयार हो रही है, ये निकासी हो रही है और ये उर्वरक कहाँ जा रहा है, सीधा खेतों में इस्तेमाल में लिया जा रहा है। तो बहुत आसान प्रक्रिया है। अगर प्रक्रिया के बारे में सवाल आता है तो ये चित्र को ज़रूर बनाइएगा। आगे देखते हैं बायोगैस के लाभ और हानि, यानी कि लाभ ही लाभ हैं। अब ये पढ़ेंगे, देखिए कितने लाभ हैं। देखिए कम लागत, उपयोग में आसान, जैव व्यर्थ का उपयोग और बायोगैस का उत्पादन, यानी कि जैविक जो बायो वेस्ट है, क्या है बच्चों, बायो वेस्ट, वो कचरा दुर्गंध फैलाता है और सारी चीज़ें होती है, तो उससे तो निजात मिल गई बिल्कुल से। और उसका हम यूज़ किस में कर रहे हैं, फर्टिलाइज़र बनाने में काम में ले रहे हैं, जैविक खाद मिल रही है किसानों को, फसलों में डाल रहे हैं और साथ के साथ क्या है, उससे ऊर्जा भी बन रही है, हम रसोई में काम में ले रहे हैं, उससे बल्ब जलाने में काम में ले रहे हैं। तो ये सारे के सारे लाभ ही लाभ अधिकतर हमें देखने को मिलते हैं। हानियों में सिर्फ एक हानि याद रखें कि ग्रीन हाउस इफेक्ट, जो ग्रीन हाउस इफेक्ट जो है उसको बढ़ाने में इसका योगदान है, क्योंकि इसमें CO2 का 40% क्या है, उत्सर्जन होता है। तो ये एक ही कमी इसमें देखने को मिलती है। बाकी ये गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत पे बायोगैस का अपना ही अहम एक रोल देखने को मिलता है। इसी के साथ नमस्कार, जय हिंद।